जिला कांगड़ा के भवार्ना के अंतरकत ग्राम पंचैत गदियाड़ा के बाट दो के टीका नलूट की पचास वर्षी महिला की हत्या कर दी गई महिला का संदिक दहालत में घर से तीन किलोमीटर दूर शब पड़ा मिला जनकारी के मताबिक अपने घर से पालंपूर पले निकली कुसुम नाम की महिला जब घर नहीं पहुंची तो परिजनों ने इसकी सूचना पुलिस से कर उसकी तलाश शुरू कर दी जब पुलिस और परिजनों ने तलाश शुरू की तो महिला का शब घर से लगभग 3 किलो मीटर की दूरी पर सड़क के साथ लगती पुलिया के नीचे पाया गया वहीं इस बात की पुष्टी करते हुए जिला कांगडा के एसपी हितेश लखनपाल ने कहा कि भवार्ना पुलिस आने के तहट पुलिस ने हत्या के मामले में भारतिय दंड सहिता की थारा 302 के तहट मामला दच कर जान शुरू कर दी है उन्होंने कहा कि मृतक महिला के परिजनों के मुताबिक महिला की गला रेत कर हत्या की गई है जिसके सबूत मोकाई बारदात पर मिले है उन्होंने कहा कि पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्ट मोटम के लिए भेज दिया है पुलिस ने अपने बयान में महिला की गले चान बिन शुरू कर दी गई है और जल्द ही इस हत्या में शामिल लोगों को पुलिस द्वारा पकड़ कर सलाखों के पीछे भेजेगी हिमाज़ा प्रसुतली धर्मशाला से रकेश कुमार की रिपोर्ट देखे कल शाम की सुचना हमें मुली है इसमें कल्यांचा नाम के वेक्ति हैं उन्होंने बताया कि उनके धरम तत्मी जो पहीं गई थी निरंगकारी सथें सुनने वो शाम को जब बात हुई है फिर बेटे को बेजा था लाने के लिए उसके बाद से उसके बाद ये खुद और अपने साथ अपने रिलेटिव को लेकर वो उसको डूडने की कोशिश की है जब पुलिस को इसका पता लगा है तो पुलिस ने धारा 302 में मंटर के तहई जो बहवारना थाने में जो है हमने केस रिजिस्टर किया है एफसल की टीम भी विजिट कर चुकी है और अभी जो है पुलिस ने कर भाएंगे जैसे ही कुछ होगा आपको अपडेट देंगे तो फॉरेंसिक की टीम विजिट कर चुकी है हमारे हमारी और भी पुलिस टीम मौके पर ही है जल्दी इसमे अपडेट देंगे जी आशेंका है उसी उसी लेबल पर हम काम कर रहे हैं जो जो भी कोई बात बता रहा है सारी चीज़ों को ध्यान में रखे जो पुलिस जांच करें